उम्मीद नहीं रहता तो लोग एग्जाम में अपीयर क्यों होते? अपीयर हो गए और अब उम्र सीमा का कोई झंझट उनको है नहीं कि उम्र सीमा खत्म हो जाएगा। और नियुक्ति में भी पैसा नहीं लगना है या पदस्थापन में भी पैसा नहीं लगना है। एक कट्ठा जमीन नहीं, वास्तुशास्त्र से गड़बड़ भी जमीन है तो भी जमीन कोई लेने को तैयार नहीं होगा। जेपी सेतु इतने दिन में बन गया, मैंने एक के साथ बन गया। अरे समय लगता है, उसके लिए चिंता नहीं करना चाहिए। एकदम एकदम निश्चिंत होकर घर में सोए रहे, एकदम कोई गड़बड़ी नहीं होगी। कहा जा रहा है तो कहा तो जा रहा है लालू जी तैंतालीस बीघा के मालिक है तो कहते हैं कि हम सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़ रहे थे, तो कहा जाएगा तो इनकम घोटाला कर दिया तेजस्वी यादव। छुट्टी तो मिलना ही चाहिए, छुट्टी तो मिलना ही चाहिए। अब वो छुट्टी व्यवस्थित हो, नहाए खाए से लेके पहली दूसरी अर्घ तक के छुट्टी मिलना चाहिए। अब इस समय नौ तारीख की छुट्टी का क्या औचित्य है, शनिवार का दिन है।
आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। BPSC TRE 3 का रिजल्ट अब तक नहीं दिया गया है, जिसको लेकर तमाम अभ्यर्थी हैं वो काफी परेशान दिख रहे हैं और कह रहे हैं कि रिजल्ट क्यों नहीं दिया जा रहा, क्या अंदर में कोई झोल तो नहीं किया जा रहा, क्या पैसे लेकर रिजल्ट तो नहीं दिया जाएगा। इस पर बात करने के लिए हम आज आते हैं जदयू के मुख्य प्रवक्ता हैं neeraj kumar, जो BPSC TRE 3 का रिजल्ट अभी तक नहीं दिया गया। आप लोग लगातार कह रहे हैं कि हम शिक्षक भर्ती ले रहे हैं, लेकिन रिजल्ट इतना देरी।
अरे रेलवे में टिकट कटता है तो आरएसी रहता है और वेटिंग लिस्ट रहता है, तो आरएसी में है, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब कहाँ कोई दिक्कत है, अब तो वह प्रक्रिया है। बीपीएससी एक स्वायत्त संस्था है, एग्जाम हो गया, एग्जाम में पारदर्शिता तब ना उम्मीद किए हुए हैं रिजल्ट का। अगर उम्मीद नहीं रहता तो लोग एग्जाम में अपीयर क्यों होते? अपीयर हो गए और अब उम्र सीमा का कोई झंझट उनको है नहीं कि उम्र सीमा खत्म हो जाएगा। और नियुक्ति में भी पैसा नहीं लगना है या पदस्थापन में भी पैसा नहीं लगना है। एक कट्ठा जमीन नहीं, वास्तुशास्त्र से गड़बड़ भी जमीन है तो भी जमीन कोई लेने को तैयार नहीं होगा। तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत जल्दी नियुक्ति हो जाएगी। अब इस संबंध में औपचारिक रूप से तिथि के बारे में बताना मेरे लिए संभव नहीं है, क्योंकि बीपीएससी एक स्वायत्त संस्था है और उसको अपना अधिकार क्षेत्र है।
लेकिन TRE 1 TRE 2 का देखा जाए तो रिजल्ट काफी जल्दी दिया गया, उसको ज्वाइनिंग भी करवाया गया, लेकिन TRE 3 में लेट ऐसा क्यों हो रहा है? कह रहे हैं कि अंदर कहीं झोल तो नहीं हो रहा है शिक्षक अभ्यर्थी।
अच्छा, ये गांव में छोटा-छोटा ब्रिज बना है, आई जेपी सेतु इतने दिन में बन गया, मैंने एक के साथ बन गया। अरे समय लगता है, उसके लिए चिंता नहीं करना चाहिए। एकदम एकदम निश्चिंत होकर घर में सोए रहे, एकदम कोई गड़बड़ी नहीं होगी।
लेकिन इसके कारण तो TRE 4 का भी रिजल्ट, TRE 4 का जो वैकेंसी निकलने वाला होगा वो भी तो रुका हुआ है।
अरे सब निकल जाएगा।
तो लेकिन कई आरोपे लग रहे हैं कि आप कहीं पैसा तो अंदर नहीं दिया जा रहा है।
अरे बारह लाख का लक्ष्य तो ऐसे ही पूरा होगा।
वो में टी आर फोर नहीं आएगा, टी आर ई थ्री भी आएगा, सब आएगा, सब हो जाएगा एकदम टाइम से फिर, कोई चिंता नहीं करना।
लेकिन एक और सवाल उठ रहा है कि रिजल्ट देने में इसलिए लेट हो रहा है कि जिस तरह से कोटे जो आरक्षण का दायरा बढ़ाया गया था, जो सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दिया, इसके कारण ये रिजल्ट देने में लेट
अब इसके बारे में तो हमको नहीं मालूम है, अभी नया फॉर्मुलेशन कहाँ से आया। अभी अगर आया है तब हो सकता है सामान्य कार्य प्रशासन विभाग से आपका संपर्क होगा, हम लोगों को कोई जानकारी नहीं है।
लेकिन लेकिन कहा जा रहा है इसी कारण लेट हो रहा है।
अब कहा जा रहा है तो कहा तो जा रहा है लालू जी तैंतालीस बीघा के मालिक है तो कहते हैं कि हम सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़ रहे थे, तो कहा जाएगा तो इनकम घोटाला कर दिया तेजस्वी यादव। और कह रहे हैं कि हम तो युवाओं को रोजगार देंगे, आर्थिक समृद्धि देंगे, अपना समृद्धि बचा लेते हैं। कहने से नहीं होता, करने से होता है।
आरक्षण का जो दायरा बढ़ाया था इसके कारण आपको लोग रिजल्ट लेट लेट, लेट लगा रहा है।
अरे ऐसा कोई हमको औपचारिक जानकारी नहीं है। बीपीएससी के संबद्ध पदाधिकारी ही आपको अपनी प्रतिक्रिया इस पर औपचारिक रूप से और सही देंगे।
एक और सवाल है शिक्षकों को लेकर, जिस तरह से छुट्टियों में कटौती की जा रही है, बार बार हिंदू का पर्व जब आता है जब शिक्षक को कटौती की जाती है छुट्टी में, इसको कैसे देख रहे हैं? जिस तरह से छठ में भी छुट्टी,
नहीं नहीं, उसका हिंदू मुसलमान से कोई संबंध नहीं है। नौ तारीख को तो कोई पर्व नहीं है, शनिवार का दिन है, उस दिन छुट्टी है। ये कहीं ना कहीं इसमें विसंगति है, इसको हम स्वीकार करते हैं। और भाई जिस दिन से नहाए खाए शुरू होता है उस दिन से छुट्टी होना चाहिए। और ऐसा नहीं कि छठ पर्व केवल हिंदू ही मनाते हैं, ये भ्रम भी दूर रखना चाहिए। हमारे गांव में ही इस्लाम धर्म मानने वाले लोग छठ करते हैं। भाई ताजिया की पूजा नहीं करता है हिंदू, तो छुट्टी तो मिलना ही चाहिए, छुट्टी तो मिलना ही चाहिए। अब वो छुट्टी व्यवस्थित हो, नहाए खाए से लेके पहली दूसरी अर्घ तक की छुट्टी मिलना चाहिए। अब इस समय नौ तारीख की छुट्टी का क्या औचित्य है, शनिवार का दिन है, कोई मतलब उसका नहीं बनता है, लेकिन अब छुट्टी है तो इस संबंध में हम लोगों ने भी शिक्षा विभाग से अनुरोध किया है कि इस पर गंभीरता से विचार करिए।
लेकिन अब विपक्ष तो सवाल खड़े कर रहे हैं कि जिस तरह से ये हिंदू विरोधी का चेहरा सामने आ रहा है, बीजेपी जदयू कहते हैं कि हिंदू के लिए करते हैं और जिस तरह से छुट्टी कटौती करते हैं।
अब धर्मनिरपेक्षता से वो आ गए हिंदुए पर, वो भी हिंदुए वाला पर आ गए, मुसलमान वाला पर। जैसन हला हो कुटुम्ब वैसन मिलियो हो कुटुम्ब, मैंने यही हाल ना हुआ भाई। अरे छुट्टी का मानक धर्म है, तो गुरु गोविंद सिंह को मानने वाले कितने लोग हैं bihar में? गुरु गोविंद सिंह की जयंती के अवसर पर छुट्टी मिलता है ना? सिख धर्म मानने वाले कितने लोग हैं यहाँ? अरे छुट्टी का धर्म से रिश्ता नहीं होता है, परंपरा से रिश्ता होता है। यही तो हमारी खूबसूरती है।
तो आप सुन रहे थे जदयू के मुख्य प्रवक्ता neeraj kumar क्या कुछ कहते हैं। इस तरह तमाम खबर बने news4nation के साथ। नमस्कार।